AB JANKARI educational YouTube channel में पुनः आपका एक बार फिर स्वागत है। और आज का टॉपिक है वह आईटीआई में नामांकन से संबंधित है। जी हाँ, अगर आप बिहार के किसी भी आईटीआई इंस्टीट्यूट से आईटीआई करना चाहते हैं तो इस जानकारी को या इस वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनिए, क्योंकि इसके माध्यम से आपको बहुत सारी जानकारी मिल पाएगी जो शायद अभी तक आप नहीं जानते हैं। जानकारी इस प्रकार है, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं और दिखाई नहीं दे रहा है तो आप वीडियो क्वालिटी बढ़ा सकते हैं या फिर सीधे पढ़ने के लिए आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इसलिए हम आपको तीन सेकेंड जो है ये रोक देते हैं, जिसके जिसके चलते आप जो आसानी से स्क्रीनशॉट लेकर आराम से अपने से भी पढ़ सकते हैं। चलो ठीक है, तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो है क्या जानकारी है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि नामांकन के लिए होगी ऑनलाइन काउंसलिंग। पूरी जानकारी इस प्रकार है। आईटीआई में नामांकन के लिए इस बार बिहार संयुक्त प्रवेश परीक्षा द्वारा ऑनलाइन काउंसलिंग की जाएगी। पार्षद ने इसके लिए तैयारी शुरू कर दी है। छात्र ऑनलाइन काउंसलिंग में ही कॉलेज और ब्रांच की चॉइस दे सकेंगे। इसके बाद ही मेधा सूची के आधार पर छात्र संबंधित कॉलेज में नामांकन ले सकेंगे। आईटीआई प्रवेश परीक्षा के परिणाम 10 जून, ध्यान दीजिए 10 जून के बाद आ सकते हैं। रिजल्ट आने के बाद ही ऑनलाइन काउंसलिंग का शेड्यूल जारी होगा। ज्ञात हो कि राज्य में एनसीवीटी और एससीवीटी से मान्यता प्राप्त 148 आईटीआई हैं। ध्यान दीजिए, एनसीवीटी और एससीवीटी से मान्यता प्राप्त 148 आईटीआई हैं। इसमें पैंतीस हज़ार सीटों पर नामांकन होगा। परिषद के अनुसार बिहार में अंठावन से अधिक आईटीआई के ब्रांच हैं। ध्यान दीजिए, परिषद के अनुसार बिहार में अंठावन से अधिक आईटीआई के ब्रांच हैं। परिषद के ओएसडी अनिल कुमार सिन्हा ने बताया कि रिजल्ट आने के बाद ही ऑनलाइन काउंसलिंग का शेड्यूल जारी होगा। उन्होंने बताया कि इस प्रक्रिया से छात्रों को लंबी लाइन में घंटों खड़ा होना नहीं होगा। इसके अलावा आईटीआई संस्थानों के अनुसार सीटों का अपडेट भी ऑनलाइन रहेगा, जिससे आवेदक को सुविधा होगी। ये जानकारी एक दूसरे पेपर में भी आ चुका है जो इस प्रकार है, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं कि आईटीआई में अब होगी ऑनलाइन का काउंसलिंग। पटना, ध्यानपूर्वक सुनिएगा कि बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद बीसीईसीई द्वारा इस बार आईटीआई कॉलेजों में नामांकन के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग की जाएगी। इसमें छात्र कॉलेज और ब्रांच का चॉइस देंगे। मेधा सूची के आधार पर नामांकन संबंधित कॉलेज में होगा। आईटीआई प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट 10 जून के बाद निकलने की संभावना है। बीसीईसीई के ओएसडी अनिल कुमार सिन्हा ने बताया कि रिजल्ट निकलने के बाद ऑनलाइन काउंसलिंग का शेड्यूल जारी होगा। इसके बाद आवेदक के लिए जाएंगे। आईटीआई प्रवेश परीक्षा 28 अप्रैल को ली गई थी, अभी मूल्यांकन चल रहा है।
और जानकारी इस प्रकार है कि 148 कॉलेजों में पैंतीस हज़ार सीटों पर होगा नामांकन। प्रदेश भर में एनसीवीटी और एससीवीटी से मान्यता प्राप्त एक सौ अड़तालीस आईटीआई हैं, इनमें पैंतीस हज़ार सीटों पर नामांकन होगा। बीसीईसी की माने तो बिहार में आईटीआई के अंठावन से अधिक ब्रांच हैं। ये फायदे होंगे, लंबी लाइन में खड़े जो रहते हैं विद्यार्थी उससे उनको छुटकारा मिलेगा। तो इस प्रकार आपको आईटीआई से संबंधित कोई भी अपडेट जानकारी प्राप्त करते रहना है। आईटीआई क्या है या उसकी तैयारी कैसे करनी, परीक्षा में कैसे पास हो, काउंसलिंग कैसे कराएं, तो इससे संबंधित सभी अपडेट जानकारी को प्राप्त करना चाहते हैं तो इस चैनल को जो है क्या कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको अपडेट बाय अपडेट जानकारी आपको मोबाइल पर मिलती रहेगी। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम संपन्न कर रहे हैं और जो स्क्रीन पर ये भी जानकारी दिखाई दे रहा है वहाँ से भी टच करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर दूसरे पर टच करके अपने वीडियो को भी आप देख सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम बंद कर रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।